अस्सलामुअलैकुम dear students, welcome to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Naeem Iqbal और आज की वीडियो में आपके साथ जो इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूं वो है University of Science and Technology of China, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम पढ़ेंगे USTC। International scholarship है और 2024 से लेकर 2025 तक है, fully funded scholarships है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट जो अक्सर कमेंट्स में यही पूछते हैं कोई कोई बैचलर का scholarship भी हमें बताएं। तो ये scholarship जो है बैचलर के लिए भी है, Master के लिए भी है और phd के लिए भी है। पूरी डिटेल इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। वीडियो को अपने लास्ट तक देखना है ताकि सारी डिटेल आपको समझ में आ जाए, फिर उसके बाद आप खुद ही अप्लाई कर सकें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं तो लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। तो चलिए टॉपिक की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, जैसे मैं रिसेंटली जो है कुछ वीडियोस आपके साथ शेयर कर चुका हूँ चाइनीज scholarship के हवाले से। आ, मुझे उम्मीद है कि आपने वो वीडियोस देखी हैं। अगर नहीं देखी तो आप चैनल पर जा सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लिस्ट भी चाइनीज यूनिवर्सिटी की शेयर की है जिसमें आईएल्ट्स की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। और उसके साथ साथ जो है बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जिनकी जो scholarship है वो अनाउंस हो चुके हैं और एक्टिव हैं, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा स्टूडेंट्स, अभी हम आ जाते हैं डायरेक्टली डिटेल पे कि ये यूनिवर्सिटी जो है आपको बैचलर की डिग्री के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं इंटरमीडिएट लेवल के बाद तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, Master की डिग्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं और phd डिग्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसकी कोई application fee नहीं है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है अक्सर परेशान होते हैं कि हम application fee पे नहीं कर सकते। तो my dear students, इसमें जो है कोई application fee नहीं है, आप application fee के बगैर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें वो आपके साथ शेयर कर दूँ। डिग्री की ड्यूरेशन जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बैचलर की डिग्री की जो ड्यूरेशन है प्रोग्राम की वो फोर इयर्स है और Master की डिग्री की जो ड्यूरेशन है वो है टू और थ्री इयर्स, दो या तीन साल की डिग्री होती है Master की। जो phd की डिग्री है वो थ्री से थ्री टू फोर इयर्स, मतलब तीन से चार साल का जो इसका ड्यूरेशन होता है। तो आपने ये डिग्री की जो है ड्यूरेशन अपने माइंड में याद रखने होंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद जो है आप नेशनल यूनिवर्सिटी जैसे रैंकिंग है वो है 93 पोजीशन पे। अब ओवरव्यू यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, या आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि University of Science and Technology of China है, बैचलर, Master और phd के लिए अप्लाई कर सकते हैं, fully funded है, ऑल नेशनलिटी के स्टूडेंट जो है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब लास्ट डेट के हवाले से आपको बता दूं डियर स्टूडेंट्स, अगर आप undergraduate लेवल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 2024।
अगर आप जो है Master के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे MS या phd, इन दोनों जो डिग्री है इनके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इन दोनों की लास्ट डेट है 15 फरवरी 2024। तो जितनी भी मुझे बैचलर की स्टूडेंट्स देख रहे हैं जो अप्लाई करना चाहते हैं undergraduate लेवल में, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि जितनी भी आपके डॉक्यूमेंट्स है वो आप सबसे पहले आप तैयार कर लें, उसके बाद आपने अप्लाई करना है। और Master के और phd के स्टूडेंट्स ये रिक्वेस्ट है कि आप इस यूनिवर्सिटी की फैकल्टी मेंबर से जो है जो एक्सेप्टेंस लेटर होता है वो ले लें, उसके आपकी जो है मतलब एक प्लस पॉइंट आपको मिल जाएगा scholarship का। ठीक है, अब आ जाते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो स्टूडेंट अक्सर पूछते हैं कि इसका बेनिफिट क्या होगा, क्या क्या चीज़ें scholarship में कवर होंगी। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले आपकी जो ट्यूशन फीस होगी, ट्यूशन फीस मुराद है आपकी जो यूनिवर्सिटी की फ़ी होगी वो बिल्कुल फ्री है, scholarship के अंडर कवर होंगी। एकोमोडेशन आपको दिया जाएगा, मतलब एकोमोडेशन से मुराद है आपको रहने की जगह दी जाएगी, सब्सिडी का मतलब है आपको रियायत दी जाएगी, फ्री में चीज़ें होंगी आपकी, बाकायदा आपको मंथली स्टाइपेंड मिलेगा। स्टाइपेंड से मुराद है कि आपको जो है मंथली आपको खर्च मिलेगा, पॉकेट मनी आप उसे कह सकते हैं। ठीक है, जो चाइनीज़ करेंसी है उसके तहत जो है बैचलर डिग्री के लिए जो स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं इंटरमीडिएट लेवल के बाद, उनको 2500 जो है पर मंथ उनको मिलेगी। और उसके साथ साथ जो है Master डिग्री के लिए जो स्टूडेंट अप्लाई करना चाहते हैं उनको 3000 पर मंथ मिलेगी और phd स्टूडेंट के लिए 3500 पर मंथ है। इसके साथ साथ कंप्रहेंसिव मेडिकल इंश्योरेंस भी आपको दिया जाएगा। इससे मुराद ये है कि आपको मेडिकल फैसिलिटी भी दी जाएगी, अगर आप बीमार होते हैं खुदा न खास्ता तो आपको जो है इलाज के अखराजात भी scholarship के अंडर जो है कवर होंगे। अब आ जाते हैं कि कौन कौन सी फील्ड्स यहाँ पे Available हैं। तो फील्ड्स और कोर्स में आपको एक डिफरेंस बता दूं कि फील्ड्स जो होते हैं वो ब्रॉडर कैटेगरी, उसके अंडर जो है बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो मेजर कैटेगरी आपको बताता हूँ, इसके अंडर फिर बहुत सारे कोर्सेज आते हैं। वो स्टूडेंट्स जो बैचलर के लिए डिग्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, मेरा मतलब मतलब है कि BS के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं undergraduate के लिए, तो ये देखिए यहाँ पे कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इंजीनियरिंग साइंस के लिए, अर्थ एंड स्पेस साइंसेस के लिए, न्यूक्लियर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए, स्कूल ऑफ मैनेजमेंट है। देखिए ये फील्ड है बड़े बड़े, ठीक है, इसके अंदर फिर और बहुत सारे कोर्सेज आते हैं, वो आप खुद यूनिवर्सिटी के जो वेबसाइट है वहां से आप देख सकते हैं। स्कूल ऑफ मैनेजमेंट है, स्कूल ऑफ मैथमेटिकल साइंसेज है, फिजिकल साइंसेज है, information information science and technology है, chemistry and material science, life science, humanities and social science. अब इंग्लिश की स्टूडेंट जो इंग्लिश के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, सोशल साइंसेस के लिए, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लाइफ साइंसेस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लाइफ साइंसेस तकरीबन तकरीबन मेडिकल के फील्ड के रिलेटेड है, ठीक है। तो ये फील्ड आपने बैचलर की देख ली, अब आ जाते हैं Master के लिए।
Master की फील्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंजीनियरिंग है, सही है, environmental science and engineering, software engineering है, computer science and technology, computer technology, biology, information and communication engineering engineering है, bionomics, mechanics, mathematics, physics, astronomy, optics engineering, chemistry, material science and engineering, instrument science and technology, mechanical engineering, instrument instrumentation engineering, power engineering and engineering, thermophysics. ये फिजिक्स के स्टूडेंट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बायो मेडिकल इंजीनियरिंग, ये मेडिकल के स्टूडेंट के लिए भी है। Electronic and communication engineering, power engineering, electronic science and technology, control science and engineering, integrated circuit engineering, control engineering, network security, geophysics, geology. ये सारे फील्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से साइट को विजिट कर सकते हैं। स्टैटिस्टिक के स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लॉ के student, history of science and technology की, जर्नलिज्म के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कल्चरल हेरिटेज एंड म्यूजियोलॉजी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। न्यूक्लियर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए, फिलोसफी के लिए, nuclear engineering and technology engineering के लिए, सेफ्टी साइंस एंड इंजीनियरिंग। ये थी Master के कोर्सेज, ठीक है। ये फील्ड है, इस फील्ड के अंदर फिर मुख्तलिफ कोर्सेज आते हैं। अब आ जाते हैं phd के लिए। phd आप यहाँ पे खुद ही देख सकते हैं कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, safety science and engineering, physics, software engineering, statistic, astronomy, biology, chemistry, computer science and technology, biomedical engineering, ये सारे तकरीबन वही फील्ड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये phd में भी Available है। अब यहाँ पे अगर आप जो है मजीद इंफॉर्मेशन चाहते हैं, undergraduate स्टूडेंट्स अप्लाई मतलब अप्लाई कर रहे हैं ना, तो वो उनको जो मजीद इंफॉर्मेशन चाहिए इसके हवाले से, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ग्रेजुएट स्टूडेंट्स जो है वो यहाँ पर क्लिक करके जो है उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब आप ये कह रहे हो कि मैं इतना जल्दी जल्दी आपके लिए क्यों चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि आप स्टूडेंट्स जो है वो ही कहते हैं कि मेरी वीडियोस बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, तो इसलिए मेरी कोशिश ये होती है कि जल्दी जल्दी सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा सकूँ। कोशिश करूँगा कि सारी इन्फॉर्मेशन आपको पहुँचा सकूँ। अगर किसी भी चीज़ में मसला होता है तो आप जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड होते हैं, देखिए जो भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं उसको आपने पहले से तैयार करना होगा। डेडलाइन जो है काफ़ी टाइम है डेडलाइन में, तो आपने सबसे पहले अपने चीज़ें जो है मुकम्मल कर लेनी है, जो भी चीज़ें दरकार होती हैं scholarship के लिए। तो सबसे पहले जो इंफॉर्मेशन आपको बता दूं कि इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होता है, सही है, सिग्नेचर एंड रिसेंट फोटो उसके ऊपर लगा होता है, ठीक है, आपका तस्वीर लगी होती है, तो वो आपने बाकायदा उसके लिए चाहिए वो जब आप अप्लाई करेंगे पूरा डिटेल ऐड कर लेंगे उसमें, तो फिर आप डाउनलोड करके जो है सिग्नेचर वगैरह करके आपका वो डॉक्यूमेंट जो है वो रिक्वायर्ड चाहिए होता है। अच्छा जी, उसके बाद है फोटोकॉपी ऑफ पासपोर्ट। जितनी भी स्टूडेंट्स हैं उनको ये मैं बता दूं कि कोई भी international scholarship जो के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो पासपोर्ट के बगैर आप अप्लाई नहीं कर सकते। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जिसकी वजह से आपको जो है मतलब जो scholarship है वो उससे आप रह जाते हैं, वो है आपका रिसर्च प्रपोजल, या फिर हम उसे स्टडी प्लान भी कह सकते हैं एक तरह का, ठीक है। रिसर्च प्रपोजल हो, स्टडी प्लान हो, तो अगर आपके पास वो है और सही तरह का आपने बनाया हुआ है तो आपके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। ये Master और phd वाले स्टूडेंट के लिए मैं ये बता रहा हूँ क्योंकि तकरीबन इनके लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद सीवी आपने अपडेटेड सीवी आपने बनानी है, टू रिकमेंडेशन लेटर, आपके पास दो रिकमेंडेशन लेटर आपने बनाए हुए नहीं, अगर ये चीज़ें आपको बनाना नहीं आता या फिर आप चाहते हैं कि अच्छी तरह बनाएं तो आप मुझसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर राब्ता कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो है फॉरेन फिजिकल एग्जामिनेशन, देखिए चाइनीज़ यूनिवर्सिटी के जो है जितनी भी चाइनीज़ यूनिवर्सिटी, जितनी भी China की scholarship होते हैं उनके लिए अपना जो है एक फिजिकल एग्जामिनेशन फॉर्म होता है, ठीक है, वो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो है एक ही फॉर्म कह रहे हैं कि हम एक ही फॉर्म के थ्रू हर scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो मेरा जवाब है नहीं, क्योंकि हर scholarship का जो है वो क्राइटेरिया डिफरेंट होता है। हर scholarship जो है वो टेस्ट की डिमांड जो आप टेस्ट करेंगे वो डिमांड डिफरेंट होती होंगी, तो इसलिए जो है हर scholarship के तहत जो है आपने जो एग्जामिनेशन होता है फिजिकल एग्जामिनेशन फॉर्म वो फिल करना होता है। फोटोकॉपी ऑफ डिग्री जो है वो आपके पास होनी चाहिए, सही है, मतलब बैचलर की। Let suppose आप जो है undergraduate लेवल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपके पास जो है जो इंटरमीडिएट लेवल है आपका ट्वेल्व ईयर्स एजुकेशन है उसकी डिग्री आपके पास होना लाजमी है, ठीक है, सर्टिफिकेट जिसे हम कहते हैं। अगर आप जो है Master के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास बैचलर की डिग्री और इसके साथ साथ ये मैट्रिक वगैरह जिसे हम कहते हैं इंटरमीडिएट लेवल उसके सर्टिफिकेट और डिग्री होना लाजमी है। Master के लिए देखें अगर आपके पास जो है यहाँ पे लिखा degree and master degrees if है, ठीक है, अगर आपके पास कुछ है। और उसके साथ साथ जो है इंपॉर्टेंट चीज़ इसी तरह जो है phd के लिए भी Master की डिग्री चाहिए होगी तो वो आपके पास लाजमी होनी चाहिए। वो आपने समझ आ रहे हैं कि आपको पता होगा कि क्या चीज़ें डिग्री कौन सी चाहिए होती है। ओके जी, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रूफ ऑफ लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। इसे हम अगर आसान अल्फाज में कहें English language English proficiency certificate जिसे हम कहते हैं, वो आपने अपने इंस्टीट्यूट से बना लेना। नहीं बनता अगर वो इदारों को नहीं पता, जैसे कॉलेज के स्टूडेंट्स को अक्सर कॉलेजेस वालों को इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती, तो आप राब्ता कर सकते हैं मुझसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, इसके हवाले से इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दूंगा। उसके साथ साथ जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हवाले से आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से स्टूडेंट्स के लिए एलिजिबल है। देखिए डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप हेल्दी होनी चाहिए, मेडिकली फिट होनी चाहिए और नॉन चाइनीज नेशनैलिटी आपके पास होनी चाहिए। मतलब नॉन चाइनीज मतलब आप China से बिलोंग नहीं करते हो, किसी भी कंट्री से बिलोंग करते हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन चाइनीज नेशनैलिटी आपके पास नहीं होनी चाहिए। सेकंड जो है आपके पास जो है बैचलर डिग्री, जैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बैचलर डिग्री के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास जो है जो हाई स्कूल डिप्लोमा जिसे हम कहते हैं, जिसे हम इंटरमीडिएट लेवल कहते हैं, मैट्रिक कहते हैं, वो आपके पास होना लाजमी है, ठीक है जी। और उसके साथ साथ जो है वो स्टूडेंट जो Master के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके पास बैचलर की डिग्री होना लाजमी है। और इनकी जो एज रखी गई है, जो स्टूडेंट undergraduate के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए एज जो है थर्टी एज अगर आपकी है, ठीक है, मतलब थर्टी है फिर भी अप्लाई कर सकते हैं, थर्टी से कम है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और Master के लिए अगर आप MS या एम फिल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी एज थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए या उससे कम, इससे ज़्यादा तो आप Master के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। आप phd के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी फोर्टी एज है फिर अप्लाई कर सकते हैं, अगर उससे कम है फिर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फोर्टी से अबाव जो है अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। For the graduates to obtain their degrees in 2024, they should submit a pre-graduation certificate. देखें, अगर ऐसे स्टूडेंट बहुत सारे जो Master के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, तो उनके पास जो है वो डिग्री तो होती नहीं है। डिग्री नहीं होती तो आप अपने इदारे में, इंस्टीट्यूशन में जाएंगे, वहां कहेंगे कि मुझे प्री ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट बना कर दें, ठीक है। Let suppose बहुत सारे स्टूडेंट सेवन सेमेस्टर में पढ़ते हैं, ठीक है, उनका एट सेमेस्टर जो है 2024 में खत्म हो रहा है, ठीक है, तो उनके लिए चाहिए कि प्री ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट बना ले, उसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कि आपका जो है मतलब जो प्री ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट बनेगा, इस डेट को आपने माइंड में रखना है कि जुलाई 2024 में जो है आपका ग्रेजुएशन जो है मतलब आपकी डिग्री कंप्लीट होना लाजमी है, ठीक है। अगर इस डेट तक कंप्लीट होती है तो आप प्री ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट बना लीजिएगा, ठीक है। इस चीज़ की आपको समझ आ गई। डेडलाइन तो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, आप यहाँ से देख सकते हैं। अप्लाई किस तरह करना है, डियर स्टूडेंट्स बैचलर के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ से आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आप Master के लिए अप्लाई करते हैं इसके ऊपर क्लिक करें। PhD के लिए अगर आपने अप्लाई करना है scholarship के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। मैं आपको तरीके बताता हूँ। बैचलर का scholarship की तरह मतलब क्लिक करता हूँ तो आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह आपने करना है, ठीक है। अच्छा, बाज़ का स्टूडेंट ये फेस करते हैं कि एडवर्टाइजमेंट वगैरह आ जाती है। आपने देखिए यहाँ पे देख लेना है, पहले देखिए क्या लिखा हुआ है। ये जो है मतलब ये चाइनीज चाइनीज यूनिवर्सिटी का वेबसाइट है नहीं, तो इसको क्रॉस करने फिर से इसके ऊपर क्लिक करें। अब क्लिक करेंगे तो लोडिंग करेगा, यहाँ पे देखें आगे USTC, ठीक है, अब यहाँ पे आ चुका है। अब जैसी डायरेक्टली जब आप इसको ओपन करेंगे तो बाजू का जो है ये चाइनीज लैंग्वेज में होता है, इसको आपने ट्रांसलेट कर लेना है। ये ऑलरेडी जो है मतलब मैंने इंग्लिश के ऊपर क्लिक किया हुआ, यहाँ पे इंग्लिश लिखा हुआ तो इसके ऊपर आप क्लिक कर लेंगे तो ये इंग्लिश में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पूरी डिटेल Available है, यहाँ से आपने डिटेल देख लेनी है कि क्या क्या चीजें चाहिए, वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, ठीक है। कंडीशन इनके क्या है वो भी देख सकते हैं, डेट भी देख सकते हैं कि कौन सा लास्ट डेट है इसका।
यहाँ से जो है आप सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम जो है उसके थ्रू, पोर्टल के थ्रू आप अपना अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। यहाँ से जो है फॉर्म इंटरनेशनल स्टूडेंट जो है जो रिक्वायर्ड मटेरियल जो जो चीज़ें चाहिए आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है जी। ये पूरी डिटेल यहाँ पे अवेलेबल है। ये देखें डॉक्यूमेंट यहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल है। अच्छा स्टूडेंट्स, मैं आपको तरीकाकार बताता हूँ आपने क्या करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने जो है एक इंटरफेस आएगा जहां पे लिखा हुआ होगा, बाज़ औक़ात लॉगिन लिखा हुआ होता है, बाज़ औक़ात जो है आपके सामने जो है ये क्रिएट अकाउंट के ऊपर लिखा होता है। अब ये जो है मतलब मेरा सिस्टम थोड़ा स्लो है, सही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है मतलब इसके ऊपर बर्डन है, इस वजह से ये स्लो काम कर रहा है। तो मैं आपको ऐसी जो है ओरली बता देता हूँ कि किस तरह आपने करना है। यहाँ पे जो है साइन अप लिखा हुआ होगा, साइन अप के ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। साइन अप के ऊपर आप क्लिक कर लेंगे, वहां से आपने डिटेल दे देनी है। ऐसे ही जो डिटेल फर्स्ट फ्रेश स्टूडेंट होंगे तो फ्रेश के ऊपर आप क्लिक कर लेंगे। जैसे अभी यहाँ पे जो है हाँ ये आ गया है, ठीक है। मैंने अकाउंट ऑलरेडी बनाए हुए, आपको सिर्फ दिखा देता हूँ। इसके ऊपर इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने जो है पूरा वो एक आ जाएगा, आपके सामने एक पेज सा आ जाएगा ये वाला कि आपने यहाँ पे डिटेल देनी है। अब क्या करना है, यहाँ पे लास्ट नेम देखिए, फैमिली नेम या यहाँ पे लास्ट नेम अपना फर्स्ट नेम दे देना है, ईमेल दे देना है, ठीक है। यहाँ से आपने जो है अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, date of birth, passport number. ये देखिए ये स्टार सब देख रहे हैं, यहाँ पे स्टार जो बना हुआ है जिसे एस्टेरिक कहते हैं, ठीक है। आप इसका मतलब ये कि ये लाजमी है, आपने लाजमी देने होंगे, ठीक है जी। नेशनैलिटी सेलेक्ट करनी है, फिर उसके बाद जो है आपने पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड और चेक कोड ये यहाँ पे आपने लिख लेना है। लेकिन जो पासवर्ड है वो तकरीबन दस हिंसों से या दस डिजिट से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो कोई भी नंबर का पासवर्ड आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये वाला नंबर है, आपने यहाँ पे करना है और क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। फिर क्या होगा डियर स्टूडेंट्स कि जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ईमेल आएगा। ईमेल के ऊपर वहां पे आप जो है लिंक हो उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वहां से आपको कहेगा कि लॉगिन हो जाए। लॉगिन आप यहाँ पे हो जाएंगे, सही है। अब मैं यहाँ पे जो है मतलब आपके सामने लॉगिन हो जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लॉगिन होता हूँ, आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। फिर आप भी लॉगिन हो जाएंगे। जैसे ही लॉगिन हो जाएंगे आपके सामने आएगा एप्लीकेशन। ये देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन, एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं, पूरी डिटेल अवेलेबल है यहाँ पे, ठीक है। Upload C S C application form, आप C S C application form जो है वहां से आपने अप्लाई करना होगा, ठीक है। वहां से अप्लाई कर लेते हैं तो यहाँ से आ, मतलब अगर वहां पे आपने अप्लाई किया हो तो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं वो फॉर्म। लेकिन अगर आप यहाँ से अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन के ऊपर अप्लाई क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखें, ये देखें बताया हुआ है कि मास्टर प्रोग्राम के लिए अप्लाई करें किस चीज़ के लिए, तो हम undergraduate के लिए आपने undergraduate के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन है, ये मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं कि यहाँ पे जो है टिक लगाएं कि मतलब किस चीज़ के लिए आप अप्लाई करें। दो कैटेगरी है डियर स्टूडेंट्स, एक है सेल्फ फाइनेंस। सेल्फ फाइनेंस का ये मतलब होता है कि आप जो भी अखराजात होंगे सारे के सारे आप जो है खुद ही जो है मतलब पे करेंगे, ठीक है। और एक होते हैं दो ऑप्शन है हमारे पास, USTC University of Science and Technology China के फेलोशिप लेवल ए और लेवल बी। लेवल ए का मतलब ये होता है कि आपकी जितनी भी स्टडी होगी वो फ्री होगी स्कॉलरशिप के अंडर, और लेवल बी का मतलब ये है कि यहाँ पे सिर्फ आपकी ट्यूशन फीस जो है वो होगी, ठीक है, फ्री होगी। उसके अलावा जो खाना पीना आपका एकोमोडेशन, मेडिकल फैसिलिटी, वो सारी की सारी आप जो है खुद ही जो है पेमेंट उसकी करेंगे, ठीक है। इसकी आपको समझ आ गई होगी। लेकिन हमें तो चाहिए कंप्लीट fully funded scholarship, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको जो है ये एक फॉर्म मिलेगा, ठीक है स्टूडेंट, ये आपने फिल कर लेना है। ये मैंने जो है डमी डेटा आपके लिए दिया हुआ है। अच्छा, आपने जो है पासपोर्ट नंबर की जगह ऐसा ना हो कि सी एन एस सी नंबर दिया हो, ठीक है। अगर आपका पासपोर्ट नहीं है तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं कि मेरा कोई पासपोर्ट फिलहाल नहीं है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन पासपोर्ट बना लें तो अच्छी बात होगी, ठीक है। पासपोर्ट यहाँ से आपने अपलोड करना है, उसकी साइज जो होना चाहिए थ्री एम बी कम से कम होना चाहिए, और it should be in the J P G format. J P G format का ये मतलब है कि आपका जो बेसिकली जो पासवर्ड है वो पिक्चर होनी चाहिए, ठीक है, फोटो होनी चाहिए, वो आपने अपलोड करनी है। और उसके साथ साथ जो है फोटो अपलोड करनी है अपनी जो है पासपोर्ट साइज की, यहाँ पे आईडी कार्ड फॉर्म की यहाँ पे आपने अपलोड कर लेनी है। Are you immigrant from other country और रीजन, सही है, क्या आप uh, दूसरी कंट्री से एमिग्रेंट है, सही है, तो आपने यहाँ पे यस या नो पे बता देना, ठीक है। Name of emergency contact person, आपने यहाँ पे नाम लिखना है, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट टेलीफोन नंबर, ठीक है। एथनिक चाइनीज है कि नहीं, तो यहाँ पे आपने नो करना है, चाइनीज नहीं है, ठीक। अच्छा जी, current occupation student already select है, ठीक है। अगर कोई और ऑक्यूपेशन है तो आप लिख लें, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कोई ऑक्यूपेशन आप ना लिखें, ठीक है जी। नेम ऑफ स्कूल या फिर स्कूल एम्प्लॉय ऑर्गेनाइजेशन, मतलब अगर कहीं पर आप जो है स्कूल वगैरह में पढ़ रहे हैं तो वो आपने यहाँ पे दे देना है। ओके, सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर क्या आएगा, यहाँ पे आएगा स्टडी प्लान। अब यहाँ से जो है आपने देखें बैचलर में करना है, देखिए यहाँ पे पूरे किस फील्ड में आपने करना है, ठीक है जी। ये सारी डिटेल आपने यहाँ से देख लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है, मैं एग्जाम्पल के तौर पे लाइफ साइंसेज है, उसके साथ साथ मैथमेटिकल साइंसेज है, स्पेस साइंस है, मटेरियल साइंसेज है, जो आपकी मर्जी है उस फील्ड में आपने इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। मैथमेटिकल साइंसेज में करते हैं, न्यूक्लियर साइंसेज में या लाइफ साइंसेज में करते हैं, ठीक है। अब मेजर कौन कौन सा इसमें और फील्ड आ जाते हैं, जो मेडिकल की स्टूडेंट है तो वो इसी तरह जो है देखिए आपके लिए फील्ड आ जाएंगे। जैसे मैंने आपको कहा था ना इसके अंदर फिर और कोर्सेज होते हैं। जैसे अब देखें मैं लेट सपोज केमिस्ट्री के लिए अप्लाई करता हूँ, केमिस्ट्री में जो है ये मेरे लिए जो है ये फील्ड आ जाएंगे, कोर्सेज आ जाएंगे, ठीक है। इस तरह जो है इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई करेंगे तो इंजीनियरिंग में यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। ये देखें, सही है। तो मैं एक फील्ड लेट सपोज सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं कोई कंप्यूटर साइंस को सेलेक्ट करता हूँ। देखिए कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है, सही है। तो क्या होगा कि नेक्स्ट आप चले जाएंगे एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट पे आ जाएंगे। अच्छा, द कंट्री और region where the university locates, अब कहाँ पे ये university China में है भाई, तो China आपने यहाँ से सेलेक्ट करना है। Name of the university, university का नाम लिखना है, ठीक है। Degree that you achieve from the university, अच्छा सॉरी, यहाँ पे जो है द कंट्री और region where this university locates, if you apply for PhD program you need to provide education background of your bachelor and master. अगर आप बैचलर और सॉरी बैचलर और मास्टर लेवल की, जैसे ये बैकग्राउंड ऑफ योर बैचलर और मास्टर लेवल की जो आपकी स्टडी है उसकी इंफॉर्मेशन आपने तब देनी होगी अगर आप जो है phd प्रोग्राम के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, सही है। तो उसके बाद जो ये देखें पार्ट वन, ये पूरी start time and end time, ये आपने पूरी डिटेल दे देनी है। यहाँ पे जो है आपने जीपीए देनी है। अब जीपीए का मैं बता दूं, जीपीए आपकी जो है मतलब टू पॉइंट सिक्स है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसका कोई इशू आपके लिए नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे जो है आपने जीपीए मेंशन कर लेनी है, आउट ऑफ फोर मतलब स्केल होना चाहिए, सही है जी। और उसके साथ साथ जो है मैं आपको बता दूं नोटराइज्ड कॉपी ऑफ, और आपने अच्छा दूसरी बात इस तरह आपने देना है कि आउट ऑफ फोर है तो इस तरह आपने यहाँ पे लिखना होगा। Notarized copy of degree certificate. Notarize का क्या मतलब है कि अटेस्टेड, इसका क्या मतलब है वेरीफाइड होनी चाहिए, आपकी जो डिग्री है वो वेरीफाइड होना लाजमी है, सही है जी। तो आपने यहाँ से फिर करनी है, इस चीज को पढ़ा करें लाजमी। ये देखिए ट्रांसक्रिप्ट जो है वो आपने यहाँ से दे देनी है। नेम ऑफ एग्जामिनेशन, देखिए नेशनल रीजन ग्रेजुएशन एग्जामिनेशन या मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन जिसे हम कहते हैं, सही है। तो आपने यहाँ से पूरी डिटेल इसकी देनी है। अगर आपकी एम्प्लॉयमेंट है, कोई आपने काम किए हुआ है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो आपने वो दे देना है। क्यों देना है? अगर आप वो दे देंगे तो आपका बैकग्राउंड जो है वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, आपकी सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन अगर आपने कोई जॉब वगैरह ऐसी नहीं की किसी गवर्नमेंट के इदारे में, तो कोई मसला ही नहीं है, सही है, ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये इतने जो है मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, सही है जी। इसकी आपको समझ आ गई होगी। अब आ जाते हैं लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी की तरफ। देखिए मदर टंग आपकी क्या है, आपकी उर्दू है तो आपने उर्दू यहाँ से लिखनी है। चाइनीज प्रोफिशिएंसी, देखिए आपने नो नॉलेज, आपके पास कोई नॉलेज नहीं है, ठीक है जी। इसको मैं कट कर देता हूँ। यहाँ पे देखें जाहिर सी बात है आपने नो नेटिव स्पीकर है या जो भी है, नो नॉलेज कर दें।
और उसके साथ देखें अगर आपके पास सर्टिफिकेट यहाँ का है, सही है, तो एच एस के का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, प्रूफ ऑफ चाइनीज जिसे हम कहते हैं लैंग्वेज है तो ठीक है, दे, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, ये मैंडेटरी नहीं है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा जी, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी पे आ जाते हैं, आपका किस तरह है, आप इंग्लिश कैसे बोलते हैं, सुनने में कैसे हैं, तो वो आपने दे देना है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं वेरी गुड या जो भी आप सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपके पास ये नहीं है, टफल आपके पास नहीं है, आईएल्ट्स नहीं है, नो प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं है। आपने क्या करना है, यहाँ से इंग्लिश सर्टिफिकेट जो है, सही है, आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। ये देखें, university proving that the medium of language of instruction for you, यहाँ से आपने अपलोड करना है, सही है जी, और कोई इसमें इशू की बात ही नहीं है। सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पे देना होगा। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में देखें परमानेंट एड्रेस, आपने यहाँ पे एड्रेस देना है जो आपका एड्रेस है, सही है। और उसके साथ साथ जो है email, telephone number, fax number ये आपने देने होंगे, सही है। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जैसे यहाँ पे अब एग्जांपल के तौर पे आपको बताया होगा कि जैसे यूनिवर्सिटी है ना, यहाँ का पूरा जो है पूरा डिटेल, सिटी, प्रोविंस वगैरह आपने सारी चीज़ें ऐड करनी है और लास्ट में जो पोस्टल कोड होता है वो आपने ऐड करना होगा, ठीक है जी। इसकी समझ आ गई होगी। स्टेप सिक्स पे आ जाते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई, आप बोर हो गए होंगे, लेकिन पूरी डिटेल लाजमी बताना ज़रूरी है क्योंकि स्टूडेंट अक्सर फिर बाद में यही पूछते हैं कि आपने पूरी डिटेल नहीं बनाई, सही है। अच्छा, उसमें जो है फैमिली मेंबर आपने यहाँ पे ऐड करने होंगे, फादर का इंफॉर्मेशन, ठीक है, पासपोर्ट या आइडेंटिफिकेशन पेज। अब बहुत सारे फादर जो होते हैं उनका पासपोर्ट तो होता नहीं है, तो आपने उनकी आइडेंटिफिकेशन पेज जो भी होता है, सही है, वो आपने यहाँ पे अपलोड कर लेना है, सही है तो वेल एंड गुड, कोई मसला नहीं है। मदर की जो है सी एन आई सी वगैरह जो आपका होता है, सही है, आई डी कार्ड, वो आपने यहाँ से अपलोड कर लेना है। अच्छा, रेफरी इंफॉर्मेशन जिसे हम कहते हैं रिकमेंडेशन, ठीक है, और यहाँ पे जो है रिकमेंडेशन लेटर की ज़रूरत आपको पड़ेगी। जैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपने बनाना लाजमी है, नहीं बना सकते राब्ता कीजिएगा मुझसे, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं, बनवा लेंगे किसी प्रोफेसर से आपके लिए, ठीक है जी। नेम, ऑर्गेनाइजेशन और रिलेशनशिप, क्या आप उसके स्टूडेंट हैं जो भी हैं वो आपने लिख लेना है, ईमेल एड्रेस, और उसके साथ साथ जो है इसी तरह आपने फिर अपलोड करना होगा, ठीक है, जो आपका रिकमेंडेशन लेटर है। ये सारी चीज़ें करने के बाद फिर आपने डॉक्यूमेंट्स को आपने अपलोड करना होगा, यहाँ पे जो जो चीज़ें आपसे मांगी जाती हैं। अच्छा, अभी मैं आपको ये चीज़ें बता देता हूँ। ये आप यहाँ पे देख रहे हैं फॉरेनर फिजिकल एग्जामिनेशन फॉर्म, ठीक है, तो यहाँ से आपने इसको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है, सही है। मैं इसको डाउनलोड कर देता हूँ आपके लिए, तो ये डाउनलोड हो जाएगा तब तक, सही है। इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेते हैं ताकि डाउनलोड हो जाए। अच्छा, सीवी यहाँ से आपने अपलोड करनी है, पर्सनल स्टेटमेंट, सही है।
तो इसको मैं डाउनलोड पे लगा देता हूँ ताकि तब तक ये डाउनलोड हो जाए। सीवी हो गया और उसके बाद पर्सनल स्टेटमेंट, ये graduation statement need to be submitted by applicant under 18 by September, सही है। आप अंडर 18 अगर है तो आपने graduation sorry guardian statement, I am sorry guardian statement, मैंने इसको तरतीब से नहीं देखा था, ठीक है। अच्छा, गार्डियन स्टेटमेंट, उसके बाद application form for international student undergraduate, undergraduate program के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो ये वाला फॉर्म है डियर स्टूडेंट्स, ये वाला जो मैं आपको अभी कह रहा था ना स्टार्ट में कि एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए होगा, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ठीक है आपको। तो वो फॉर्म जो है आपको यहाँ पे चाहिए होगा, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे जो आपसे मांगा गया था ना ये एप्लीकेशन फॉर्म, देखें ऑनलाइन एप्लीकेशन, देखें ये वाला, ठीक है। तो ये जो है आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे, ठीक है, यहाँ से डाउनलोड कर ले, मैं इसको डाउनलोड कर देता हूँ आपके लिए। अच्छा, ये वाले फॉर्म को हम ओपन कर लेते हैं और ये वाला डाउनलोड पे लग गया, अभी डाउनलोड हो जाएगा। स्टडी या फिर स्टडी प्लान जिसे हम कहते हैं, या फिर रिसर्च प्रपोजल, सिंपल मैं आपको बताऊँ रिसर्च प्रपोजल आपका होना लाजमी है, ठीक है, सही है जी। तो ये सारी चीज़ आपके पास होना लाजमी है, आप इस तरह ये सारी चीज़ें कर लेंगे। अब इसके बाद हम आ जाए नॉन क्रिमिनल रिकॉर्ड सर्टिफिकेट, जिसे हम जो है किसी पुलिस स्टेशन से बनाते हैं, सही, जो आपका करीबी थाना होता है वहां से आप बनाएंगे, तो आपने यहाँ से वो भी अपलोड करना है। अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो होते हैं, सही, आपको जो सपोर्ट कर सकते हैं जो डॉक्यूमेंट, वो आपने यहाँ से दे देने हैं, सही है। तो फिर उसके बाद जो है अगर और भी कोई डॉक्यूमेंट आपके पास है, अचीवमेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, सही है जी। अच्छा, मैं आपको ये फॉर्म दिखा देता हूँ। ये फॉर्म डियर स्टूडेंट जो आप देख रहे हैं ये फिजिकल फॉर्म है और ये सिक्स मंथ्स तक जो है ये चलता है, ठीक है। ये फॉर्म है, आपने इसको फिल कर लेना है। क्या करना है, सारे जो है फिल कर लेना है। ये किसी डॉक्टर से आपने जितनी भी टेस्ट होते हैं वो करा देने हैं, सही है। टेस्ट कराने के बाद फिर आपने कर लेना। अब आप कहेंगे कि बहुत सारा खर्चा आता है इसके ऊपर, तो ठीक है खर्चा आता है, आपने क्या करना है किसी मेडिकल डॉक्टर से पहले बात कर लेनी है कि इसके ऊपर खर्चा आता है, जिससे आप मेरे जो है मतलब मेरे लिए ये चीज़ें क्राइटेरिया जो है इसको फिल कर दें। क्योंकि चाइनीज स्कॉलरशिप जो है मसला ये होता है कि आपसे यहाँ पे मेडिकल करा देते हैं, फिर जब आप China में जाते हैं वहाँ पे भी कराते हैं, तो यहाँ पे जस्ट आप किसी जो है मतलब रेफरेंस के थ्रू आप ये चीज़ें कंप्लीट करा लें, सही है। तो ये तो हो गया। और उसके बाद जो है हम आ जाते हैं देखिए रेफरेंस, फिर उसके बाद जो है यहाँ पे स्टेप नाइन जो है ये है अपलोड का।
ठीक है, स्टेप ने यहाँ से पूरे जो कंडीशन है वो यस या नो आपने कर लेना है और उसके बाद जो फिर थ्रू इंटरनेट आपको पता चला, मेरे थ्रू पता चलता है तो आप अदर वे इसके ऊपर यहाँ पे आप जो है मेरे चैनल की वीडियो का जो है यहाँ पे लिंक पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ से कंफर्म एंड सबमिट के ऊपर आपने क्लिक करना है। ठीक है जी, अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये भी दिखा देता हूँ क्योंकि आप डाउनलोड कर ही दिया है तो आपके साथ शेयर कर लेते हैं। सही है, तब तक ये ओपन होता है तो मैं आपको डियर स्टूडेंट ये बता दूं कि आप इनसे जो है कोई मसला आपको पेश आता है तो ये ईमेल है इनका, ईमेल के थ्रू भी आप कंसल्टेशन कर सकते हैं, पूछ सकते हैं इनसे। सही है, पूरी डिटेल आपको ये प्रोवाइड कर देंगे। अब ये क्या होगा कि इनके फिर इंटरव्यू वगैरह आते हैं, इंटरव्यू फिर आपने देखने होते हैं, बाज़ों का जो है आपसे टेस्ट भी लेते हैं, तो ये इनके अपने क्राइटेरिया। अब बहुत सारे जो undergraduate के स्टूडेंट्स हैं उनके टेस्ट होते हैं, Master will की Master या phd के लिए जो स्टूडेंट अप्लाई करते हैं उनके ये टेस्ट वगैरह तो होते नहीं है, बहरहाल रिसर्च प्रपोजल वगैरह उसके ऊपर हो जाते हैं, लेकिन जो बैचलर के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं। अच्छा, मैं ये आपको दिखा देता हूँ फॉर्म, ये बहुत सिंपल है डियर स्टूडेंट्स। यहाँ पे जो है आपने देखें पास पासपोर्ट नंबर पे जो सॉरी पासपोर्ट के ऊपर जो आपका नेम है वो आपने यहाँ पे लिखना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे दिए हुआ है फैमिली नेम, सबसे पहले जो है लास्ट नेम, फिर उसके बाद आपने फर्स्ट नेम, यहाँ पे पिक्चर, यहाँ पे चाइनीज नेम आपका क्या होना चाहिए। ठीक है, अगर आप जो है इंटरनेट के ऊपर आप ट्रांसलेट करके फिर इसको जो है फिल कर लें, नेशनैलिटी और उसके बाद पासपोर्ट नंबर, उसका जो है एक्सपायरी डेट जिसे हम कहते हैं कब तक वैलिड है वो आपने लिखना है। आ, उसके बाद जो है जेंडर आपने सेलेक्ट करना है, पूरी डिटेल देखें, ये बहुत ईजी है। यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह डेट देखे फिर इसका आपने फॉर्म बना आ, क्या कहते हैं पीडीएफ फाइल बना लेना है और फिर आपने अपलोड कर लेना है। तो ये था तरीकाकार scholarship को अप्लाई करने का। उम्मीद है कि आपको समझ लाजमी आ गई होगी पूरी डिटेल की और वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी आपको, मुझे यही उम्मीद है। अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर तो बनता है और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा क्योंकि इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियो scholarship के रिलेटेड आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।